पुलिस से शिकायत और बदनामी की धमकी देकर एक प्रकाशन संस्थान ने 50 लाख रुपए की फिरौती मांगने वाले रैकेट के खिलाफ सीताबर्डी पुलिस ने मामला दर्ज किया है। इस गिरोह में एक युवती सहित चार लोगों का समावेश है। पुलिस ने अवध अपार्टमेंट सोनेगांव निवासी नीरज श्रीवास्तव की शिकायत पर मामला दर्ज किया है। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार Neeraj power of one magazine के संपादक है, जिसका कार्यालय भगवाघर लेआउट के शिवगौरव इस्टेट में है। आरोपियों में सुजाता मसराम, मंगेश और दो अन्य का समावेश है। बताया जाता है कि सुजाता कुछ दिन पहले ही मैगजीन के कार्यालय में काम करने आई थी। इसी दौरान उसने वहां चलने वाले कॉल सेंटर के वीडियो रिकॉर्ड किए। इस कॉल सेंटर के जरिए अवैध काम किए जाने का आरोप लगाते हुए उसने नीरज को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। उसके साथ मंगेश नामक व्यक्ति और दो अन्य महिला पुरुष भी शामिल थे। अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियो प्रसारित कर बदनाम करने की धमकी दी और 50 लाख रुपए मांगे। नीरज ने उनसे हुई बातचीत रिकॉर्ड की, जिसमें साफ तौर पर वीडियो प्रसारित नहीं करने की एवज में रकम मांगी जा रही थी। शुरुआत में आरोपियों ने 50 लाख रुपए की मांग की, लेकिन बाद में 8 लाख रुपए तक लेने में राजी हो गए। तब तक नीरज के पास पर्याप्त सबूत आ गए थे। उन्होंने प्रकरण की शिकायत पुलिस कमिश्नर से की। शिकायत की जांच की गई और शुक्रवार को पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाफ फिरौती मांगने का मामला दर्ज किया।